जय माता दी फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Nissim Ezekiel जी की, जिनके बर्थ और डेथ की डेट मैंने लिखी हुई है। बर्थ हुआ था 1924 में, डेथ हुई थी 2004 में। सिक्सटीन ऑफ दिसंबर 1924 में इनके बर्थ हुआ था, नाइन्थ ऑफ जैन 2004 में इनकी डेथ हुई थी। He was born in Bombay in a Jewish family and he was died by the Alzheimer disease. Alzheimer disease जो होती है इसमें जो मेमोरी होती है वो डिस्ट्रॉय होने लग जाती है। It is destroying memory and other important mental functions जो होते हैं वो भी वर्क करना कम कर देते हैं, वो भी खत्म होने लगते हैं। और इनकी अगर स्टडीज की बात करें तो he studied in Bombay and stood first in M A English in 1947 and awarded by R K Lagu prize. ये आप ध्यान में रखेंगे। He went to London for his higher studies and in 1953 इनको जॉब मिली थी as assistant editor of the Illustrated Weekly of India में। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आप ध्यान रखेंगे। और इनको काफ़ी इन्होंने इस तरीके से मैगजीन्स को भी एडिटिंग की है, जैसे इम्प्रिंट किया है, क्वेस्ट मैगजीन, तो इस तरीके से काफ़ी इन्होंने डिफरेंट टाइप ऑफ जॉब्स की हैं और काफ़ी मैगजीन्स को एडिट किया है। इनकी जो मैरिज हुई है वो डेजी जैकब से हुई 1952 में, इनके स्पाउस का नाम है। और ही ज्वाइंट शिल्पी एडवर्टाइजिंग, शिल्पी एडवर्टाइजिंग को एज ए कॉपीराइटर इन्होंने ज्वाइन किया था 1954 में। तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। Appointed editor in 1955 in Quest magazine. तो जैसा मैंने बताया इम्प्रिंट और क्वेस्ट ऐसी जो मैगजीन है इन सब में इन्होंने एडिटिंग का काम किया है। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट जो मैंने अंडरलाइन करके लिखा हुआ है वो आप जरूर ध्यान में रखेंगे। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि the father of post independence Indian English verse कौन जाने जाते हैं, तो Nissim Ezekiel. The father, he is known as the father of post independence Indian English verse. तो ये आप ध्यान में रखेंगे। अब हम बात कर लेते हैं इनके पोइटिक इनके पोइटिक कलेक्शन की बात करें तो इन्होंने काफी वॉल्यूम ऑफ पोइटिक कलेक्शन इन्होंने पब्लिश किए हैं। जैसे फर्स्ट जो इनका वॉल्यूम ऑफ पोइटिक कलेक्शन था a time to change, that was published in 1952, and the second was 60 poems. Sixty poems जो था वो 1953 में, मैंने ये सामने ईयर लिखे हुए हैं, पब्लिशिंग ईयर। थर्ड वॉल्यूम था जो द थर्ड नाम से ही पब्लिश हुआ था इन 1959, and the fourth volume the unfinished man, इन 1960 इसकी जो इम्पोर्टेंट पॉम्स है मतलब इस पोइटिक कलेक्शन में ये एंटरप्राइज और मैरिज ये इम्पोर्टेंट पॉम्स हैं, कई बार पूछ ली जाती हैं तो ये भी ध्यान में रखेंगे। जैसा कि आपने कई बार देखा होगा night of the scorpion first grade के सिलेबस में लगता है, ये पढ़ी भी होगी इनकी पोम आपने। ये द एग्जैक्ट नेम नाम से एक पोइटिक कलेक्शन आया था इनका volume of poetic collection in 1965 उसी में नाइट ऑफ़ द स्कॉर्पियन थी philosophy poet lover and bird watcher इस इस तरीके से पॉइंट्स याद रखेंगे, अगर ये पूछ ली जाए कि ये जो पोइम थी वो कौन से पोइटिक कलेक्शन में पब्लिश हुई थी। Hymns in darkness in 1976 and latter day Psalms तो ये जो है, इनका मतलब होता है भजन इन 1982 अब आ, आगे हम देख लेते हैं इनके नोटेबल अवार्ड्स इन इनको कौन कौन से अवार्ड मिले हैं ये भी एग्ज़ाम में पूछ लिए जाते हैं तो आप ज़रूर ध्यान में रखेंगे। जैसे कि इनको पद्मश्री मिला award in 1988 and Sahitya Akademi award for latter day Psalms तो ये आप ध्यान में रखेंगे कि लेटर डे साम्स के लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है ये तो ज़रूर आप ध्यान में रखेंगे। पद्मश्री अवार्ड भी मिला है इन 1988 ये भी आप ध्यान में रखेंगे। साथ ही साथ में अगर हम देखें तो ये कब मिला था इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड तो इन 1983 80 और अगर हम देखें 1982 में लेटर डे साम्स जो है वो पब्लिश हुई थी और अवार्ड मिला था 1983 में। ये 1982 में पब्लिश हुई थी तो ये भी आप ध्यान में रखेंगे।